क्या फेल्म रमाइड में डबल रोल में नज़राएंगे रनबेर कपूर श्री राम के अलावा निभाएंगे एक और दमदार किरदार तो क्या रनबेर दश्रत वाला किरदार भी खुद ही करने वाले हैं या फिर कोई दूसरा रोल करेंगे साथ ही फेल्म में अमिताब बच्चन की जो एंट्री होने की जो खबर है तो फेल्म में अमिताब बच्चन किस किसम का रोल अदा करेंगे आईए जानते हैं कि फेल्म पर क्या और कैसे अपडेट आया है लंबे वक्त से चोड़्चा है कि रंबीर कपूर रमायन में भगवान राम का करदार प्ले करने वाले हैं हाना कि अब ऐसी जानकारी सामने आई है कि इसके अलावा रंबीर एक और रोल प्ले करने वाले हैं सौथी अमिताब बिच्चन भी इस फेल्म से जुड़ चुके हैं दरसर भगवान राम की अलावा रंबीर जो दूसरा करदार निभाएंगे वो भगवान विश्नु के अवतार परशुराम का है पिपिंग मून की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि कहानी में परशुराम का रोल छोटा है लेकिन उसका काफी महत्व है इसलिए मेकर्स इस किरदार को परदे पर दिखाना चाहते हैं ये तैय किया गया है कि इस किरदार को भी रंबीर ही प्ले करेंगे उनके गेट अब पर काम किया जा रहा है मेकर्स नहें परशुराम के रोल में ऐसा लुक देना चाहते हैं कि पहचान में ना आएं रनबीर के डबल रोल प्ले करने के साथ साथ इस रिपोर्ट में ये भी बिताया गया है कि अमिताब बिच्चन भी इस फेल्म से जुड़ रहे हैं हाला कि वो इस फेल्म में कोई करदार नहीं निभाएंगे बलकि सिर्फ आवाज देंगे वो जटायू को अपनी आवाज देने वाले हैं रमायन में जटायू का खास एहमियत रहा है जब मा सीता का हरन हुआ था तो उस समय उन्हें बचाते हुए जटायू को अपने पंक खोने पड़ गये थे मेकर्स जटायू को भी परदे पर अच्छे से पेश करना चाहते हैं इसलिए आवाज देने के लिए अमिताब बच्चन को चुना गया है इतना ही नहीं मेकर्स ने अमिताब बच्चन की आँखों को स्कैन भी किया है जिसका इस्तमाल VFX के जरिये जटायू के किरदार को बिल्कुल रियल दिखाने के लिए किया जाएगा फेमस VFX कंपनी DNEG के फाउंडर नमित मलहुतरा साथ सूपरस्टार यश की कंपनी Monster Mind Creations के साथ मिलकर इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट पर नमित किसी भी तरह की कुई भी कमी नहीं चोड़ना चाहते हैं आपकी जानकारी के लिए बिताओ दें कि ऐसा कहा जा रहा है कि साव दो हुसरचब़िस में ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीस हो सकती है बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं